हेलो बच्चों, मेरी पाठशाला में आपका स्वागत है बच्चों। बच्चों, आज हम कक्षा पहली विषय खेले करे सीखे, इसके अंतर्गत बच्चों आज मैं आपको कुछ खेलों के बारे में बताऊंगी। इन दिनों बच्चों पूरी दुनिया में कोरोना वायरस से जूझ रही है। इस कोरोना काल में बच्चे, बड़े, बूढ़े, हर वर्ग के लोग घर में रहकर घर में रहने के लिए मजबूर है। आज हमें पढ़ाई भी घर से ही करनी पड़ रही है। जो बड़े लोग हैं वो अपने घर से ही ऑनलाइन अपना काम कर रहे हैं, लेकिन आज के समय पे हम बाहर नहीं जा सकते हैं खेलने के लिए। तो इसके कारण जो आज के बच्चे हैं वो बहुत परेशान हो गए चुके हैं। वो करे तो क्या, बच्चे सारा दिन मोबाइल खेलते हैं या टीवी देखते रहते हैं। मोबाइल और टीवी का ज़्यादा इस्तेमाल करने से आपके आँखों में भी तकलीफ़ शुरू हो जाएगी, है ना बच्चों? तो बच्चों आज मैं आपके लिए बहुत सारे खेल लेकर आई हूँ। वैसे तो खेल बहुत सारे हैं, जैसे खो खो है, कबड्डी है, लंगड़ी है, आँख मिचौली है, है ना, बहुत सारे खेल हैं। लेकिन बहुत सारे खेल हैं जो मैदान में भी खेले जाते हैं। लेकिन बच्चों आज मैं आपके लिए ऐसे खेलों के नाम बताऊंगी जिसे आप अपने घर में बैठकर खेल सकते हो। ये खेल खेलने के लिए ना बच्चों आपको कहीं भी बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। ये खेल आप अपने घर में अपने मम्मी पापा, दीदी भैया या अगर आपके घर में दादा दादी हैं तो आप उनके साथ भी बैठ के खेल सकते हो। अभी मेरे बच्चे भी अपनी दादी के साथ बैठकर ये खेल खेलते हैं। तो बच्चों चलो आज मैं आपको घर में बैठकर कौन-कौन से खेल खेल सकते हैं इसके बारे में जानकारी दूंगी। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले हमारा खेल है बैठकर खेलने वालों में स्पर्श से वस्तुओं को पहचानना। बच्चों आपके आंखों में पट्टी बांध दी जाएगी, सब बच्चों को ऐसे गोला बनाकर बैठ जाना है और जिसके ऊपर डाई है उसके आंखों में पट्टी बांध दी जाएगी और बहुत सारे खिलौने अलग-अलग चीज वहां पे रख देंगे। तो बच्चों को उसमें से एक चीज लेना है और उसको स्पर्श करके छू के उसको बताना है कि ये चीज क्या है। आंखें खोल के तो हम फटाफट बता सकते हैं कि ये क्या है, लेकिन आंखें बंद करके बताना थोड़ा मुश्किल होता है।
तो ये भी एक खेल है। आप आंखें बंद कर दीजिए, जिसके ऊपर डाई है और उसको कोई वस्तु दे दीजिए, वो उसको टच करके छू कर आपको बताएगा कि ये वस्तु क्या है। अगर उस बच्चे ने सही बताया तो वो जीत गया। तो ये खेल हम कितने भी लोगों के साथ मिलके खेल सकते हैं। इस खेल में चार पांच लोग रहेंगे तो भी चलेगा, अगर दो लोग हैं तो भी बच्चों इस खेल को हम खेल सकते हैं। अब दूसरे नंबर पर हमारा खेल है राजा, मंत्री, चोर, सिपाही। ये खेल तो सभी बच्चों को पता है, मुझे पता है। हर एक बच्चा जब स्कूल में फ्री पीरियड मिल जाता है ना, तो बच्चे क्या करते हैं, कॉपी में से पेज फाड़ देते हैं और चोर चिट्टी की लिस्ट बना देते हैं। तो कागज में चार टुकड़े करते उस पर लिखते हैं चोर, पुलिस, सिपाही, राजा और खेलने लगते हैं। बोलते टीचर हम आवाज़ नहीं करेंगे, हम लोग चोर चिट्टी खेल लें। तो ये चोर चिट्टी का खेल तो आप लोगों को पता है। इस खेल में ना बच्चों चार लोगों की जरूरत होती है। कितने खिलाड़ी की जरूरत होती है? चार। तो उसमें क्या करते हैं, एक चिट लेते हैं और चिट में नाम लिख देते हैं। एक चिट में लिखेंगे राजा, दूसरे में लिखेंगे चोर, तीसरे में सिपाही, चौथे में पुलिस और सभी लोगों को अलग-अलग नंबर दे दिए जाते हैं। और चिट्ठी को फिर फोल्ड कर देते हैं, मोड़ देते हैं और उसे नीचे डालते हैं। सब लोग एक एक चिट्ठी ले लेते हैं और उस जिसके पास पुलिस की चिट्ठी आती है वो ब, उससे बताना पड़ता है कि बाकी बच्चे तीनों लोगों में से चोर कौन है। अगर पुलिस ने सही आंसर दिया तो उसको नंबर मिल जाते हैं, नहीं तो उसको ज़ीरो नंबर मिल जाते हैं। तो ये तो हुआ हमारा चोर सिपाही पुलिस का गेम। ये सभी बच्चों को मालूम है, मुझे पता है। आप लोग खेलते हैं तो मुझे कमेंट करके बताइए, टीचर हम लोग तो ये खेलते हैं। अब हमारा आगे का खेल है चिड़िया उड़। बच्चों याद है मैं आप सभी लोगों को खिलाती थी। इस इस खेल के लिए ना कितने लोग भी चलेंगे बच्चे। अगर दो लोग हैं ना तो भी ये खेल खेल सकते हो, अगर आप दस लोग हो तो भी ये आप ये खेल खेल सकते हो। इस खेल को खेलने के लिए सभी लोग गोला बनाकर बैठ जाते हैं, है ना। इसमें कितने भी लोग खेल सकते हैं बच्चों। और सब लोग अपनी एक एक उंगली जमीन पर रखते हैं। अब इसमें से कोई एक लीडर रहेगा, वो बोलेगा चिड़िया उड़।
तो सब लोग चिड़िया उड़ा लेंगे। अगर वो बोलेगा गधा उड़ और आप लोगों ने अपनी उंगली ऊपर कर दी, उड़ा दिया तो आप लोग आउट हो जाओगे। जो उड़ने वाले हैं उन्हीं को हमें उड़ाना है, ठीक है? अगर किसी ने गधे को और घोड़े को उड़ा दिया, ये तो गलत हो जाएगा बच्चों, क्योंकि गधा घोड़ा तो उड़ता ही नहीं है तो वो बच्चा आउट हो जाएगा, ठीक है? एक तो ये खेल हो गया, उसके बाद सांप सीढ़ी। सांप सीढ़ी भी आप लोग खेलते हो, ये गेम भी बहुत अच्छा है। ये गेम में क्या होता है, एक से लेके सौ तक नंबर लिखे रहते हैं लाइन से, और बीच बीच में ना बच्चों सांप बना रहता है। आप लोग चित्र में देखिए, सांप बने हुए हैं ना। अगर सांप ने हमें काट लिया, अगर सांप वाले नंबर पे हम पहुंच गए और सांप ने हमें काट लिया तो हमें नीचे आना पड़ता है। जिस नंबर पे सांप की पूंछ आएगी हमें उस नंबर पे आके रुक जाना पड़ता है। अगर हमको सीढ़ी मिल गई तो हम फटाफट ऊपर चढ़ जाते हैं, है ना बच्चों? आप लोग खेले हो? और इसमें रंग बिरंगी गोटियां होती है, हमें डाई मिलता है, हम डाई को ऐसे डालते और वो डाई में ना एक नंबर से लेके छः नंबर तक रहता है, निशान बने रहते हैं। एक नंबर तो एक गोला, दो नंबर तो दो गोला, ऐसे करके नंबर बने रहते हैं। और जो सबसे पहले सौ नंबर पे पहुंच जाता है वो विनर होता है, वो जीत जाता है। फिर उसके बाद आता है कैरम। कैरम में बच्चों कम से कम दो लोग और ज़्यादा से ज़्यादा चार लोग। चार लोग से ज़्यादा कैरम में हम नहीं खेल सकते हैं बच्चों। कैरम खेलते समय हम सिर्फ चार लोग ही खेल सकते हैं। कैरम खेलते समय बच्चों उसमें देखिए तीन तरह की गोटियां होती है। एक तो काली गोटी होती है, एक सफ़ेद होती है और एक पिंक कलर की होती है। जो पिंक कलर की गोटी होती है उसे हम क्वीन कहते हैं और उसका सबसे ज़्यादा नंबर होता है, है ना, पचास नंबर मिलते हैं क्वीन पर। लेकिन क्वीन के साथ ना हमें कवर निकालना पड़ता है। अगर हमने क्वीन निकाला है तो उसके बाद हमें उसके लिए एक कवर डालना पड़ता है। और जो काली गोटी होती है उसको दस नंबर रहते हैं और सफ़ेद गोटी को बच्चों बीस नंबर रहते हैं, है ना। तो जो सबसे ज़्यादा गोटी निकालता है वो विजयी होता है।
और उसके बाद है लूडो। लूडो भी बच्चों आप लोग खेलते हो। देखो चित्र में देखो, लूडो में भी हम चार लोग एक साथ बैठकर लूडो खेल सकते हैं, है ना? आप लोगों ने खेला है लूडो? इस लूडो का ना एक बोर्ड होता है, इसमें हर जितने चार लोग खेल सकते हैं और हर खिलाड़ी के पास चार गोटी होती है और सभी को अपनी गोटियों को गोटी वाले भाग में से बना हुआ रहता है चार गोटी का। देखो चित्र में आपको दिखाई दे रहा है, उसमें अपनी चार गोटी रखनी पड़ती है। फिर उसको डाई एक रहता है, डाई को ऐसे डालते हैं, जो नंबर आता है हम उसी गोटी को आगे बढ़ाते जाते हैं। जिसकी सारी गोटियाँ सबसे पहले चली जाती है होम में, घर में, वो विजयी हो जाता है, वो जीत जाता है। वो क्या होता है? वो जीत जाता है जिसकी सारी की सारी गोटी होम में पहुंच जाती है तो वो जीत जाता है। तो बच्चों लूडो में भी चार लोग खेलते हैं। उसके बाद आता है बच्चों शतरंज। शतरंज के खेल में भी बच्चों दो खिलाड़ी होते हैं और शतरंज का खेलना बच्चों बहुत दिमाग वाला खेल है, इसे बहुत सोच के खेलना पड़ता है। इसमें दो ही लोग खेल सकते हैं बच्चों। शतरंज के बाद आता है बच्चों लुक्का छिपी। हम लुक्का छिपी का खेल भी अपने घर में खेल सकते हैं। सिर्फ ये क्या है, ये खेल को हम एक जगह बैठकर नहीं खेल सकते हैं, लेकिन हम अपने घर में खेल सकते हैं। और लुक्का छिपी खेलते समय तो हमारे मम्मी पापा भी हमारे साथ खेलते हैं, है ना? तो लुक्का छिपी कैसे खेलते हैं बच्चों? जो ढूंढने वाला होता है, मतलब जो इसके ऊपर डाई रहता है, वो अपनी आंखें बंद करता है और एक से लेके दस तक गिनती गिनता है। जब तक वो एक से दस तक गिनती गिनेगा तो बाकी लोगों को उस टाइम पर कहीं पे भी जाकर छुप जाना पड़ता है, बेड के नीचे या कपाट के पीछे या सोफ़ा के बाजू में, कहीं पे भी, या बाथरूम में, कहीं पे भी जाके छिपना पड़ता है। और जिसके ऊपर डाई है, जो गिनती बोल रहा था, अगर उसने आपको पकड़ लिया, थापा कर दिया, तो आप आउट हो जाओगे। फिर आपको उसकी जगह पे एक आंखें बंद करके एक से दस तक गिनती पढ़नी पड़ेगी। तो ये खेल ऐसे ही लगातार खेलते रहते हैं।
तो बच्चों, आज हमने कौन कौन सा खेल खेला? स, ये राजा, मंत्री, चोर, सिपाही का, चिड़िया उड़, सांप सीढ़ी, कैरम, लूडो, शतरंज, लुक्का छिपी, स्पर्श से वस्तुओं को पहचानना। तो आज हमने बच्चों बहुत सारे खेल खेले, है ना? मैंने आपको कितने खेल के बारे में बताया है। तो बच्चों, आपको इसमें से कौन सा खेल अच्छा लगता है वो आप मुझे कमेंट करके बताइए। आप इसमें से कौन-कौन सा खेल अपने मम्मी पापा के साथ खेलते हो वो भी आप मुझे बताइए। अगर आपको इन खेलों के बारे में नहीं पता है तो आप इन खेलों के बारे में सीखिए और अपने घर में अपने मम्मी पापा, दीदी भैया के साथ खेलिए। तो बच्चों, आज की पाठशाला हमारी यहीं पे समाप्त होती है। अगली पाठशाला में हम कल फिर मिलेंगे। अगर आप मेरे पाठशाला में नए हैं तो मेरे पाठशाला को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि मेरी पाठशाला का लाभ सभी बच्चे ले सके। जिस प्रकार आप लोग ले रहे हो उसी प्रकार वो लोग भी ले सके। और बच्चों, हो सकता है आगे एक दो महीने में हमारे स्कूल खुल जाएं तो कितना मज़ा आएगा, हम अपने स्कूल में आके सारे गेम खेलेंगे, है ना? तो बच्चों, अब मैं अपनी पाठशाला यहीं पे समाप्त करती हूँ। अगली पाठशाला में हम कल फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय बच्चों। जय हिंद, जय भारत।